soframycin cream एक काफ़ी ज़्यादा जाने मानी स्किन क्रीम आती है जो इस प्रकार से देखने को मिल जाएगी। मेडिकल्स में भी ये आसानी से उपलब्ध हो जाता है। कई सारे लोग इस क्रीम का यूज़ करते हैं, लेकिन कई सारे लोगों को एक्चुअल में पता नहीं है किन किन कंडीशन में जो होता है soframycin cream को आप यूज़ कर सकते हैं। वही हम इस वीडियो में बात करेंगे। लगभग 10 यूज़ ऐसे बताऊंगा जिसको आप कॉमन यूज़ कर पाएंगे, मतलब हर किसी को कभी ना कभी ये ज़रूरत पड़ती ही रहती है। सो लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा। इस मेरा नाम है अंकुश, आप देख रहे हैं medical jankari यूट्यूब चैनल। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा एंड सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें एंड वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा एंड शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। सोफ्रामाइसिन मेडिकल्स में आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। 50 से 55 रुपये का आपको मिल जाता है लगभग 30 ग्राम का। इनक्यूब फार्मा की तरफ से देखने को मिल जाता है, जो पहले सनोफी फार्मा की तरफ से मिलता था। देखिए ये एक एंटीबायोटिक क्रीम आ जाता है। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स होता है वो होता है framycetin. बेसिकली देखने को मिल जाता है आपको 1% की कंडीशन में एंड जो भी इंग्रेडिएंट्स वगैरह है यहाँ पर आपको मेंशन किए गए हैं। जो एक बेसिकली इसके बारे में हम बात करें तो ये एक एंटीबायोटिक होता है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने में यूज़फुल होता है, यानी बैक्टीरियल को जो संश्लेषण होता है उसका सिंथेसिस करके उसके प्रोटीन संश्लेषण को रोक कर उसके बैक्टीरिया को ख़त्म कर देता है। सो इसके पर्टिकुलरली हम यूजेस के बारे में देखें तो किन किन कंडीशनों में यूज़ कर सकते हैं। पहला यूज़ आ जाता है आपका बर्निंग की कंडीशन में, जलने की कंडीशन में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। पानी से, दूध से या स्टीम से नॉर्मल कहीं पर जल गया है तो आप इसको यूज़ कर पाएंगे, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिलीफ देने में मदद करेगा। दूसरा यूज़ कर सकते हैं आप सोराइसिस की कंडीशन में। सोराइसिस बेसिकली एक स्किन इन्फेक्शन होता है जो बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन हो जाती है, जिसमें आप खुजली करते हो तो बिल्कुल पपड़ी वाली निकलनी शुरू हो जाती है, जिसको सोराइसिस भी कहते हैं। इसके बारे में ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, आई बटन में लिंक दे दूँगा सोराइसिस के बारे में, आप वहाँ पर भी इसका यूज़ कर पाएंगे। तीसरा यूज़ कर सकते हैं आप इसको घाव के लिए। घाव कैसा भी हो, कटा हो, फटा हो, जला हो, उस कंडीशन में भी आप इसको यूज़ कर पाएंगे। बहुत ज़्यादा अच्छा काम करता है, एंटीबायोटिक होता है तो घाव को भरने में भी कहीं ना कहीं काम आपके लिए होगा। अब ऐसा पर्टिकुलर नहीं कि केवल सोफ्रामाइसिन लगाने से आपका पूरा घाव भर जाएगा, इसके साथ आप ओरल मेडिसिन का भी यूज़ कर पाएंगे। नेक्स्ट यूज आता है इसका फोड़े फुंसी की कंडीशन में, जैसे कि बाल तोड़ हो गया, फुंसी हो गया, कहीं पर हो जाता है किसी वजह से हो गया, एक्ने हो गया, तो उस कंडीशन में भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट यूज आता है नॉर्मल खुजली की कंडीशन में। नॉर्मल कहीं पर खुजली हो रहा है, थोड़ा बहुत फंगल इन्फेक्शन हो रहा है, इरिटेशन हो रहा है, वहाँ पर आप इस क्रीम को ईजिली अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट आ जाता है धूप की वजह से जलना या बर्निंग सेंसेशन होना, सनबर्न की वजह से आपके स्किन जो होती है जल गई है, ऐसे कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं, बहुत बढ़िया काम करेगा। नेक्स्ट हो जाता है बेड सोर्स। बेड सोर्स क्या होता है, कोई पेशेंट ऐसे होता है जो लेटे लेटे उनको एक जगह पर लेटे रहते हैं, जिनकी वजह से उनके फफोले निकल जाते हैं, बेड सोर्स हो जाते हैं पड़े पड़े एक ही जगह पर, तो उन कंडीशन में भी इस क्रीम का अप्लाई आप कर सकते हैं। नेक्स्ट हो जाता है इम्पिटिगो। इम्पिटिगो क्या होता है, बेसिकली होंठ के किनारे इन्फेक्शन हो जाते हैं, ऐसी कंडीशन में भी इस इस क्रीम का आप यूज़ कर पाएंगे। नेक्स्ट ये आता है कि जैसे कि आपने कई बार देखा होगा पैरों की उंगलियों के बीच में पानी की वजह से जो होता है इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से उनमें जलन खुजली बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाती है। एक प्रकार का फंगस होता है, तो उस कंडीशन में भी आप इस क्रीम को अप्लाई कर सकते हैं। एंड लास्ट एंड यूज़ आता है स्किन के इन्फेक्शन की कंडीशन में आप इस क्रीम को बहुत ही ज़्यादा अप्लाई कर सकते हो। बेस्ट काम करती है आपकी सोफ्रामाइसिन और बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट देखने को मिले हैं। अप्लाई कैसे करना है, आपने सुबह शाम इस क्रीम को अप्लाई कर सकते हो। आप नॉर्मल कहीं पर भी हो रहा है तो आप यूज़ कर पाएंगे। And side effects, irritation, redness ऐसे कंडीशन हो तो क्रीम को अप्लाई ना करें। सो गाइज ये था कुछ soframycin cream के बारे में डिटेल्स वीडियो। सो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें एंड कुछ भी डाउट्स आए कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर पूछ लीजिएगा। एंड अगर आप हमारे और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आई बटन में लिंक दिए हैं, डिस्क्रिप्शन में भी दिए हैं, ज़रूर जाकर आप इसमें देख सकते हैं। एक प्लेलिस्ट हमने बनाई है क्रीम के बारे में, जिसके बारे में आप डिटेल्स में जान सकते हैं। सो वीडियो अच्छा लगा तो साई लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को शेयर जरूर करें। सो मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।